दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे यहाँ मोबाइल फ़ोन में 5G network आ गया है, 5G अच्छे से चल रहा है, जैसा कि आप लाइव देख पा रहे होंगे।
दोस्तों airtel की 5G service हम लोगों के नंबर पे नहीं लग रही है, नहीं work कर रही है, तो ऐसी समस्या को हम सॉल्व कैसे करें कि airtel की 5G service हमारे नंबर पे काम करने लगे। दरअसल समस्या तब से आने लगी है जब से airtel ने कुछ टर्म एंड कंडीशन लागू कर दिए हैं 2024 में, क्योंकि हम लोग 23 वगैरह में थोड़ा आसानी से यूज कर पा रहे थे, लेकिन 24 में अब कठिन हो गया और हम लोग मतलब यूज नहीं कर पा रहे हैं। मतलब हमारे पास सब कुछ सेटिंग है, 5G device है, सारा कुछ है, बट work नहीं कर रहा है, हमारी जो सिम है वो एक्टिवेट वगैरह नहीं हो पा रही। तो दरअसल आपको बताना चाहूँगा जियो का, का काफ़ी आसान है, जियो के यूजर आसानी से लाभ ले ले रहे हैं क्योंकि वन क्लिक में एक्टिवेशन हो जा रहा है। लेकिन airtel का स्टेप थोड़ा सा कठिन है, मतलब 4 से 5 स्टेप पे यहाँ पे आपकी सर्विस एक्टिवेट हो पाएगी, जो सारा कुछ मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ। और मैंने शुरू में ही दिखा दिया कि मेरा यहाँ पे इंटरनेट अच्छा खासा चल रहा है, जैसा कि मैंने शुरू में ही एक्टिवेशन की पूरी प्रक्रिया मतलब रिजल्ट आपको शो कर दिया। तो आइए यहाँ पे एक्टिवेशन की पूरी प्रक्रिया इस वीडियो में आगे हम लोग सीखते हैं, छोटी सी वीडियो में पूरा देखिएगा। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android Junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो, लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
दोस्तों आइए बताते हैं कि airtel की 5G service कैसे आप अपने नंबर पर एक्टिवेट कर पाएंगे और एक्टिवेट कैसे होगा, यदि नहीं काम कर रहा है तो काम कैसे करेगा, सारी कुछ प्रक्रियाएं आपको बताएंगे। तो सबसे पहले देखिए इनका टर्म एंड कंडीशन कुछ चीज़ें बताता हूँ, जैसे कि आपके पास 5G mobile होना अनिवार्य है और उसमें दो सौ उनतालीस रुपये या फिर उससे ऊपर का रिचार्ज होना चाहिए, दो सौ उनतालीस से कम का रिचार्ज नहीं चाहिए। और एक बात और क्लियर कर दें, बहुत सारे लोग ना 5G mobile में तो आ, मतलब unlimited 5G data activate कर लेते हैं, फिर 4G mobile में चलाना चाहते हैं तो उनका 100% नहीं चलेगा दोस्तों, यह प्रॉब्लम भी देखने को मिला है। तो मैं बारीक बारीक चीज़ें भी क्लियर करते हुए चलूँगा, ठीक है। अब इसके बाद आपको करना क्या है, मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आपको आ जाना है, जिस भी कंपनी का आपका मोबाइल है, ठीक है। से, सेटिंग में आ जाने के बाद यहीं पर एक ऑप्शन होगा, ऊपर या नीचे कहीं देखने को मिलेगा मोबाइल नेटवर्क के नाम से, तो आपको मोबाइल नेटवर्क पर ही क्लिक कर देना है। जैसे मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करेंगे तो यहीं पर एक ऑप्शन जो आपकी सिम होगी नंबर 1 या 2 आ जाएगी, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहला काम यह करना है कि प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप के नाम से एक ऑप्शन होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे जो टॉप पे ऑप्शन दिया गया है 5G, 4G, 3G, 2G auto, इस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। और यहीं पर एक ऑप्शन दिया होगा नीचे की तरफ एक्सेस पॉइंट नेम का, इस पर क्लिक करिए और ऊपर कोने पर 3 डॉट होगा, 3 बिंदु, इस पर क्लिक करना है और रीसेट एक्सेस पॉइंट का एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करके रीसेट एक्सेस पॉइंट करके ओके कर देना है, ठीक है। इससे होगा क्या कि नई वाली एपीएन सेटिंग आपको रिसीव हो जाएगी 5G वाली। अब यहाँ से बैक आ जाइए। एक बात बताना चाहूँगा, ऊपर या नीचे कहीं यहीं आपको दिख रहा होगा स्मार्ट 5G करके, या तो फिर बैक आने पर कहीं दिख रहा होगा स्मार्ट 5G, नहीं तो मोर सेटिंग में जाइएगा, यहाँ पर स्मार्ट 5G का एक ऑप्शन आएगा, इसको चालू ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक ना।
इसके बाद आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन के गूगल के प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर एयरटेल थैंक्स नाम की एक एप्लीकेशन है, इसको सर्च करिए और इसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। तो पहली बार ओपन करेंगे तो आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगेगा, मोबाइल नंबर भर दीजिएगा, उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल दीजिएगा, तो आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद कुछ ऐसा ही पेज आएगा जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्लाइड करना है और यहीं पर एक ऑप्शन लिखा हुआ आएगा 5G plus claim unlimited 5G data. इसके आगे एक तीर होगी, इस तीर पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही तीर पे क्लिक करेंगे कुछ ऑप्शन लोडिंग होगा, कह रहा है अनलिमिटेड 5G data तो आपको मिलेगा, चार्ज बिल्कुल जीरो रुपया होगा, कुछ भी नहीं लगेगा। आइए कुछ इनके स्पेसिफिकेशन है, टर्म एंड कंडीशन है, जिसे आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। देखिए आइए एक एक चीज़ बताता हूँ। नंबर वन है दोस्तों, this is an introducing offer our customer to experience high speed 5G data. ये कह रहे हैं कि हम अपने ग्राहकों को अपना 5G experience साझा करने के लिए फ्री में इंटरनेट दे रहे हैं। नंबर वन कंडीशन ये है। तो नंबर टू यहाँ पे दिया गया है कि unlimited 5G data is over and above your plan limit. इसका मतलब ये है कि अनलिमिटेड 5G data तभी काम करेगी जब आपका यहाँ पे ना जो यहाँ पे डेली जैसे एक जी बी डेढ़ जी बी रोजाना प्लान वाला नहीं डेटा मिलती है, जब वो प्लान वाली डेटा ख़त्म हो जाएगी तब यह काम करेगा। देखिए जो जानकारी रहेगी रियल आपके साथ साझा करूँगा। इसके बाद तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन आएगा unlimited 5G data can only be used in 5G network area. ये कह रहे हैं कि अनलिमिटेड 5G data तभी काम करेगा जब आपके एरिया में 5G network होगा। तो अभी मैं आपको बता दूंगा कैसे चेक करेंगे कि आपके एरिया में 5G network है कि नहीं है, अभी ट्रिक बता रहा हूँ। चौथा नंबर पे लिखा है this offer is available for all prepaid customer on unlimited recharge starting from two three nine. मतलब मैंने आपसे पहले ही कह दिया कि कम से कम दो सौ उनतालीस का रिचार्ज होना चाहिए या तो इससे ऊपर का होना चाहिए, इससे कम वालों को नहीं मिलेगा। नंबर फाइव एंड लास्ट है this offer is available for all postpaid customer. ये कह रहे हैं कि यह ऑफर हमारे सभी पोस्टपेड ग्राहकों के लिए भी है, ठीक ना। तो आइए अब बस सिंपल यहाँ पे एक ऑप्शन होगा क्लेम नाउ की एक बटन होगी, इसी पे बस क्लिक करके इस ऑफर को क्लेम कर लेना है। मैं ऑलरेडी क्लेम कर चुका हूँ इसलिए नहीं क्लिक कर रहा हूँ, बट आपको क्लिक करके क्लेम नाउ पे क्लिक कर देना है। ये आखिरी स्टेप है, क्लेम नाउ पे जैसे क्लिक करेंगे ऑफर आपका क्लेम हो जाएगा। अब क्लेम हो जाने के बाद आपको बैक जाना है और यहीं पर एक चीज़ आपको दिखा दें, जैसा कि मेरे नंबर पे ऑलरेडी यहाँ पे सारा कुछ एक्टिवेटेड है और मैं इसका लाभ ले भी रहा हूँ और आप भी इस तरह से इसका लाभ ले पाएंगे। देखिए टर्म एंड कंडीशन जो है इनका मैं क्लियर कर देना चाहूँगा। देखिए एक चीज़ मैं आपको पहले यहाँ पे प्रूफ भी करना चाहूँगा। देख सकते हैं हमारे फ़ोन में 5G network आ गया और 5G यहाँ पे सारा कुछ चल रहा है। देखिए दोस्तों आपको बताना चाहूँगा जो टर्म एंड कंडीशन इनका है वो यह है कि जैसे नया अपडेट आने के बाद जैसे 2023 में हम लोग को अनलिमिटेड डेटा यूज करने का मौका मिलता था, जितना मन करे उतना यूज किया जाए। लेकिन 2024 में कुछ यहाँ पे कंडीशन लगा गया कि यहाँ पे एक महीने में आपको 300 जीबी डेटा ही मिलेगी, मतलब एक महीने तक उतना यूज करना है, तभी दस जी बी पर डे हो जा रहा है, यानी काफ़ी है, कोई दिक्कत नहीं, हम लोग आसानी से अनलिमिटेड डेटा जो मिले उसे यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे रही बात कि हम कैसे पता करें कि हमारे एरिया में 5G network है कि नहीं, तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, इसके लिए आपको कस्टमर केयर को कॉल करना है 198 यानी एक सौ अंठानवे पे, और उनसे बोलना है कि सर मैं जानना चाहता हूँ कि हमारे एरिया में 5G network है कि नहीं। तो आप बोलेंगे आप अपने एरिया का पिन कोड बताइए, पिन कोड आप बता दीजिएगा, वह बता देंगे कि आपके एरिया में 5G network है कि नहीं है। और हाँ, एक सतर्कता और बरतिएगा, जब 5G आपके फ़ोन में चालू हो जाए तो हॉट स्पॉट चालू करके दूसरे के फ़ोन में नहीं देना है, दयावान नहीं बनना है, नहीं तो ना आपका भी सर्विस बंद कर दिया जाएगा, ऐसा नहीं वहाँ पर करना है, ठीक है। मतलब किसी को हॉटस्पॉट नहीं शेयर करना है, नहीं तो सर्विस बंद कर देते हैं वो लोग, ऑटो ऑटो डिटेक्ट कर लेते हैं। तो इतना कर लीजिएगा, उसके बाद आप में सारी सेवाएं आ जाएगी यदि आपके एरिया में 5G network होगा तब। और एक ट्रिक बताना चाहूँगा, ये सारा कुछ करने के बाद अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार आप अपने फ़्लाइट मोड में डालिएगा, ठीक है। और फ्लाइट मोड में डालने के बाद चंद सेकेंडों के बाद इसे चालू कर दीजिएगा, देखिएगा तुरंत ना यहाँ पे रिफ्रेश होकर 5G network आपके मोबाइल फ़ोन में आ जाएगा। ये ट्रिक आजमाइएगा, ये भी वर्किंग है। और बाकी यदि आपके एरिया में होगा यदि 5G network तो अच्छे से आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक ना। तो जानकारी अच्छी लगी होगी हम उम्मीद करते हैं। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।